नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ। इस पर हाल ही में एक निबंध प्रतियोगिता होने जा रही है राज्य स्तर हेतु उत्तराखंड में। तो उसी को देखते हुए उसका जो टॉपिक रखा गया है वो स्वामी विवेकानंद जी के जो विचार हैं वो उत्तराखंड राज्य के परिप्रेक्ष्य में कितने प्रासंगिक हैं, कितने मान्य हैं, ये रखा गया है। तो इसके ऊपर एक कंपटीशन है। अभी हम सभी जानते हैं कि 12 जनवरी को हम युवा दिवस मनाते हैं। युवाओं के जो आदर्श हैं वो स्वामी विवेकानंद हैं। तो उसी को देखते हुए उस उपलक्ष्य में ये कंपटीशन होने जा रहा है। अगर आप इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो इसमें अलग-अलग प्राइजेस भी हैं, आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दूसरा, आपको ये मेरा एसे बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग एसे हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। आप मेरी जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं उन्हें भी देख सकते हैं, क्योंकि वो भी सभी आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आगे भी आपको ऐसे ऐसे अच्छे एसे और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, स्वामीविवेकानंदजीकेविचारोंकीउत्तराखंडराज्यकेपरिपेक्षमप्रासंगिकता। मतलब पहले आप टॉपिक समझिए कि जो स्वामी विवेकानंद हैं उनके जो विचार हैं, उनके जो विचार थे वो उत्तराखंड राज्य को लेके कितने प्रासंगिक हैं, कितने सही हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए तो बच्चों, जब हम अपनी एसे की शुरुआत किसी कोटेशन से करते हैं तो जो हमारा एसे है वो बहुत ही अट्रैक्टिव हो जाता है। तो जो हमने अपने एसे की स्टार्टिंग की है वो ऐसे की है, सोई दुनिया को जगाया, सिंहों को भी सिंह बनाया, प्रेम हो, प्रेम योग हो या भक्ति योग हो, एक रहस्यमयी सूत्र उपजाया। वही आत्मज्ञान का महापुरुष स्वामी विवेकानंद कहलाया। वही आत्मज्ञान का महापुरुष स्वामी विवेकानंद कहलाया। देखिए बच्चों, अगर आप इस तरह से अपने एसे की, अ, स्टार्टिंग कर, करते हैं तो first impression is last impression, तो उस एग्जामिनर पे इम्प्रेशन बहुत अच्छा पड़ता है। आगे देखिए, भारत जब ब्रिटिश सरकार के अधीन था तब उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए, जैसे संदेश देकर भारतीयों को जगाने वाले महापुरुष, जिन्होंने भारतीय ज्ञान एवं अध्यात्म का डंका सारी दुनिया में बजाया। वैसे महान पुरुष स्वामी विवेकानंद को कौन नहीं जानता। भारतीय युवाओं के बीच उनकी लोकप्रियता का अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि आज भी 80 प्रतिशत से अधिक शिक्षित भारतीय युवाओं के आदर्श हैं। स्वामी जी के विचार उन्हें सबसे अलग व कोहिनूर की भांति चमकाते हैं। देखिए, बहुत सारे हीरे रखे हों, लेकिन उन सभी हीरो में अगर मैं बीच में कोहिनूर रख दूं तो कोहिनूर क्या होता है, सबसे ज़्यादा चमकता है। तो हमने स्वामी विवेकानंद की तुलना किससे की है, कोहिनूर से की है, क्योंकि जब हम अपने ऐसे में ऐसे तुलनात्मक शब्दों का यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो जो हमारा ऐसे है वो बहुत अट्रैक्टिव होता है बच्चों। आगे देखिए, स्वामी विवेकानंद का उत्तराखंड से गहरा नाता रहा है। वह प्रदेश के कई स्थानों में आए, उन्हें देवभूमि से हमेशा से ही गहरा लगाव रहा। वह उत्तराखंड में आए और अपनी वाणी व विचारों से संपूर्ण क्षेत्र को अपनी ओर आकर्षित किया। स्वामी जी हिमालय क्षेत्र में रहना पसंद करते थे। उन्होंने कुमाऊं की चार बार यात्रा की, जैसे नैनीताल, अल्मोड़ा तथा चंपावत यात्रा सबसे प्रमुख रही है। अब हम थोड़ा स्वामी विवेकानंद जी के उत्तराखंड के लगाव की ओर बता रहे हैं। हिमालय को महिमांडित करते हुए, मतलब बताते हुए स्वामी जी ने एक बार कहा था कि महान हिमालय प्रकृति के काफ़ी समीप है, यहाँ अनेक देवी देवताओं का निवास है, हिमालय देवभूमि है। उनके द्वारा कहा गया यह वाक्य वर्तमान समय में भी उतना ही प्रासंगिक है जितना कि उस समय था। आज भी हिमालय को देवभूमि कहा जाता है। अतः आवश्यक है कि जो प्रदूषण आज पर्यटक द्वारा हिमालय पर फैल रहा है उसे नष्ट कर स्वामी जी के विचारों को अपना कर उसे देवता की भूमि की भांति पूजा जाए। ठीक है, तो उसे देवताओं की भूमि की भांति पूजा जाए। तो उनका यह वाला विचार क्या है, प्रासंगिक है। साथ ही हिमालय से प्राप्त आध्यात्मिक ऊर्जा को सतत भाव से ग्रहण किया जाए। उत्तराखंड की इन वादियों में उन्होंने एक नवीन मोड़ प्रदान किया। ठीक है, मतलब उन्होंने उत्तराखंड को एक आ, कह सकते हैं एक बहुत ज़्यादा लगाव के साथ ग्रहण किया। ठीक है, अब हम यहाँ उत्तराखंड से रिलेटेड एक कोटेशन लिखेंगे। ठीक है, और जिसमें ये कोटेशन मैंने खुद बनाई है बच्चों, आप भी बना सकते हैं। ठीक है, और आपको ये वाली कोटेशन पसंद आती है तो आप ये भी लिख सकते हैं। उत्तराखंड की इन वादियों से ही जुड़े हैं सपने हजार, स्वामी जी के विचारों से ही महका है उत्तराखंड आज, स्वामी जी के विचारों से ही महका है उत्तराखंड आज। देखिए बीच बीच में इस तरह की कोटेशन लिखते रहिएगा, क्योंकि क्या होता है, जो ऐसे होता है वो बहुत अपनी ओर अट्रैक्टिव करता है, वो बहुत ही एक तरह से कह सकते हैं वो बहुत ही सुंदर ऐसे हो जाता है, क्योंकि उसमें गद्य के साथ क्या हो जाता है, पद्य का भी मेल हो जाता है। गद्य और पद्य के मेल को क्या कहते हैं, चंपू शैली कहते हैं। तो उसी को देखते हुए दोनों का समावेश आपके ऐसे में हो जाता है।
अब देखिए आगे, विवेकानंद जी कहते हैं कि इन पहाड़ियों के साथ हमारी जाति की श्रेष्ठतम स्मृतियाँ जुड़ी हुई हैं। यदि धार्मिक भारत के इतिहास से हिमालय को निकाल दिया जाए तो उसका अयलप ही बचेगा, मतलब बहुत कम ही बचेगा। अतः यहाँ निष्बद्धता, ध्यान तथा शांति की प्रधानता है। आज युवाओं में बढ़ती हिंसा प्रवृत्ति के लिए आवश्यक है कि वह स्वामी विवेकानंद जी के विचारों का अनुकरण करें। यह विचार हर युवा के लिए सफलता की चाबी हो सकते हैं। स्वामी जी ने एकात्मवाद को मजबूती प्रदान की, जो कि आज भी सार्थक साबित होता है। साथ ही नर नारायण सेवा का जो मंत्र हमें दिया है, आज के स्वार्थपरता, स्वार्थपरता मतलब सेल्फिशनेस जो हमारे कल्चर में भरा पड़ा है, आज के स्वार्थपरता समाज के लिए अति महत्वपूर्ण स्थान रखता है। स्वामी विवेकानंद के शिष्यों स्वामी तुरिंद्रनाथ और स्वामी शिवानंद ने 1916 में अल्मोड़ा में ब्राइट एंड कॉर्नर पर आध्यात्मिक केंद्र की स्थापना कराई थी, जो आज रामकृष्ण कुटीर के नाम से जाना जाता है। वर्तमान में यहाँ स्वामी विवेकानंद जी के विचारों का प्रसार प्रचार किया जाता है। और प्रसार प्रचार क्यों किया जाता है? क्योंकि जो स्वामी जी के विचार हैं वो उत्तराखंड के लिए पूरी तरह से प्रासंगिक हैं। अब देखिए आगे, स्वामी विवेकानंद जी के विचार उत्तराखंड राज्य के परिप्रेक्ष्य में वर्तमान समय में अति प्रासंगिक हैं, जो कि हिमालय से लेकर यहाँ रहने वाले हर व्यक्ति को अपने विचारों से प्रभावित करते हैं। वह उत्तराखंड के बारे में हमेशा कहते हैं, मैं फिर आऊँगा अगले वर्ष और अगले वर्ष भी आऊँगा। वह अपने वादे पर आज भी अडिग हैं। वह आज भी आते हैं, परंतु फर्क सिर्फ इतना है कि पहले वह तन मन के साथ यहाँ आते थे, आज वह अपने विचारों के साथ आकर हर हृ-, हर व्यक्ति के हृदय में अपनी विशेष पहचान बनाए हुए हैं। ऐसे महान पुरुष के कदमों व विचारों से उत्तराखंड देवभूमि के साथ साथ महान भूमि भी कहलाती है। अब देखिए बच्चों, जो आप अपने एसे की जो एंडिंग करेंगे वो भी एक कोटेशन से करेंगे, क्योंकि जो आपकी एंडिंग होती है वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए, वो बहुत प्रभावशाली होनी चाहिए, होनी चाहिए। देखिए हमने कंक्लूजन बताया है अभी पहले आपको, कंक्लूजन में हमने बताया कि हाँ उनके विचार काफ़ी प्रासंगिक हैं, तभी तो आज हमारे बीच जो विवेकानंद है वो इतने लोकप्रिय हैं, तभी तो आज हमारे लोहाघाट में मायावती आश्रम बनाया गया है। अगर हमें उसकी कोई ज़रूरत ना होती तो हम उसे कोई महत्व ना देते, ठीक है। तो हम उसे महत्व क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उनके विचार आज भी हमारे लिए प्रासंगिक हैं।
देखिए आप एंडिंग कैसे करेंगे। जागो स्वर उस गीत के जो जन्मा दूर कहीं, संसारिक मूल जिसे छू न सके कभी। गिर कंदराओं में, गिरी कंदराओं में, सघन वनों की छाँव में, जागो तुम तो हो वही विवेकानंद निर्भीक, जागो तुम तो हो वही विवेकानंद निर्भीक। ठीक है, तो इस तरह आपके ऐसे की एंडिंग होती है। बच्चों आपको किसी और टॉपिक पर ऐसे चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। अगर मुझे लगता है कि हाँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो मैं आपको उस पर ऐसे जल्दी प्रोवाइड करा दूँगी। और आपको अगर मेरा ये ऐसे पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नए ऐसे के साथ, तब तक के लिए thank you so much.